Hello दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका dataflair C plus plus programming के इस free कोर्स में, जहां आज हम एक छोटा सा लेकिन इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट डिस्कस करने वाले हैं। खासकर जब आप टर्बो सी प्लस प्लस में कोड लिखते हैं, है ना, आप में से हो सकता है कोई previous turbo C plus plus से वीएस कोड में आए हैं, ओके, तो वीएस कोड में how to clear the terminal screen, कि अगर आपको अपनी स्क्रीन को क्लियर करना है तो जनरली आप देखिए, अगर आप फर्स्ट टाइम इस कॉन्सेप्ट को देख रहे हैं then it's well and good, लेकिन यदि आप में से किसी ने प्रीवियसली सी पढ़ा है और आपने टर्बो सी में उसको पढ़ा है और यहां पर आप C L R S C R को यूज कर रहे हैं, there is a function called C L R S C R जिसको यूज करके हम टर्मिनल स्क्रीन को क्लियर करते हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये आ रही है कि sir C L R S C R तो वीएस कोड में रन ही नहीं होता है, उसका रीजन क्या है वो भी मैं अभी आपको बताता हूं। लेकिन किस प्रॉब्लम की हम बात कर रहे हैं देखिए आप, तो यहां पर मैं एक नई फाइल क्रिएट करता हूं, मैंने इसका नाम दिया test C L S dot C P P, okay, and here I am going to write hash include iostream, ठीक है, and then using namespace, okay, std, और यहां पर अगर मैंने लिखा int main, and then after suppose मैंने इस प्रोग्राम को रन किया integer n, and this is cout enter a number, ठीक है, ये मैंने एक नंबर लिया सपोज, ओके, दो नंबर हमने ले लिए, a comma b, enter two number, मतलब एक सिंपल सा प्रोग्राम हम देखते हैं तो आपको समझ में आएगा कि मल्टीपल टाइम जब एक प्रोग्राम को आप रन करेंगे, है ना, ये कॉन्सेप्ट हमने देखा how to read the data, c equal to a plus b, and then I write cout addition is and then c, ठीक है। तो ये मैंने एक सी का सिंपल सा प्रोग्राम सी प्लस प्लस का हमने बनाया है, रिटर्न जीरो, ठीक है। तो ये हमने एक सिंपल सा सी प्लस प्लस का प्रोग्राम बनाया है जहां पर हमने सिंपल दो नंबर को ऐड किया है। लेकिन जब इस प्रोग्राम को मैं रन करूंगा फर्स्ट टाइम पे, I just run this code, तो आप देखिए ये मेरे को, ये मुझसे दो नंबर मांगे जा रहे हैं, तो मैंने यहाँ दिया twenty three, second number is ten and I get the result addition is thirty three. लेकिन सेकंड टाइम पे जब मैं इस प्रोग्राम को रन कर रहा हूं तो आप देखिए पुराना रिजल्ट भी मुझे दिख रहा है, ठीक है। फिर से मैं नया वैल्यू दूंगा, नो डाउट ये मेरा नया डेटा है twelve twelve, result is twenty four. Third time मैं इसको रन करूंगा तो प्रीवियस पूरे रिजल्ट मुझे दिख रहे हैं, because terminal screen क्या कर रही है आपकी कि जब नया डेटा प्रिंट कर रही है तो वो पुराने जितने भी डेटा है उनको क्लियर नहीं कर रहा है। तो क्या होता है, अगर आप में से किसी ने प्रीवियसली सी पढ़ा है, टर्बो सी में पढ़ा है, तो जनरली आपकी हैबिट है कि यहाँ पर हम C L R S C R लिख देते हैं, but see this one, there is no C L R S C R function available here now, क्योंकि यहां पर आप समझिए जो लाइब्रेरीज हैं वीएस कोड की, ठीक है, there is quite different to turbo C plus plus जो हम यूज करते हैं बोरलैंड सी प्लस प्लस। तो यहां पर there is no, आप देखिए C L R S C R में एरर आ रही है, there is no identifier C L R S C R. अब यहां पर क्वेश्चन आता है कि सर ये तो हेडर फाइल में है, अगर आपने प्रीवियसली पढ़ा है तो you know ये कंफ्यूजन अक्सर होता है कि sir S T D I O dot H को इंक्लूड कर लेते हैं, but still there is no C L R S C R function is there. तो यहां पर जब हमें वीएस कोड में स्क्रीन को क्लियर करना है तो अब देखिए यहां पर हमारे पास एक फंक्शन है, there is no need to include, ठीक है, अब बोलोगे सर स्पेलिंग आपने मिस्टेक कर दी थी इसलिए नहीं चल रहा है। ठीक है, चलो इसको फिर से देख लेते हैं। ठीक है, but there is no clrscr function available here. See this one, this is an error, right. तो यहां पर आप समझिए कि यदि आपको स्क्रीन को क्लियर करना है और clrscr से ही करना है तो दो तरीके हैं आपके पास। या तो आप सिंपल जो फंक्शन हम यहां यूज करते हैं that is system, ठीक है, there is a function called system in as a value आप इसको दे दीजिए C L S, system C L S। तो अब क्या होगा, यदि मैंने स्टार्टिंग में ये लिख दिया सिस्टम C L S, तो अब इसका मतलब ये है कि अब मैं जब इस एप्लीकेशन को रन करूंगा, so now I am get my screen clear. ये देखिए, अब मैं इसको अगर रन करता हूं, सो जस्ट अ मोमेंट, इसको यहां पे लिखता हूं, I just write here and save this code. ठीक है, इसको हमने सेव किया and then after I run this. तो आप देखिए जब मैंने इसको रन किया तो इसने पुराना पूरा डेटा क्लियर किया and then it shows with the value twenty three and ten and addition is thirty three. अब मैं सेकंड टाइम इसको रन करता हूं तो again I clear the screen. तो system C L S, actually system is a function जिसको हम as a parameter value pass कर रहे हैं C L S to clear the screen. ठीक है, आगे जब हम फंक्शन पढ़ेंगे तब हम डिटेल में देखेंगे। अभी आपको इसके फंक्शनैलिटी या इसके पीछे कोड पे दिमाग नहीं लगाना है, because right now we don't know what is the function actually. But हमें जो प्रॉब्लम आ रही है कि सर जब भी मैं टर्मिनल स्क्रीन पे प्रोग्राम रन कर रहा हूं मुझे प्रीवियस रिजल्ट भी मिल रहे हैं। ठीक है, और अगर आप चाहते हैं कि प्रीवियस रिजल्ट ना मिले तो आप सिस्टम सी एल एस को यूज कर सकते हैं। अगर आप बिगिनर हैं, फर्स्ट टाइम अगर आप सी प्लस प्लस पढ़ रहे हैं तो that's best. लेकिन अगर आप सी से सी प्लस प्लस में आए हैं और आपकी हैबिट सी प्लस प्लस में सी की ही है, आपको C L R S C R ही यूज करना है, तो फिर आप यहां पर एक स्टेटमेंट अभी लिख दीजिए, इसका मीनिंग मैं आपको बाद में समझाता हूं। C L R S C R और सिस्टम सी एल एस, ये एक्चुअली प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव होते हैं कि हम सिस्टम सी एल एस को अब यूज कर सकते हैं C L R S C R के नाम से। तो अब मैं यहां पर अगर लिखता हूं C L R S C R screen clear, right, clear screen, मैंने अपना system C L S function convert कर लिया C L R S C R के नाम से, तो now it work the same. So this one, अब मैंने यहां लिखा enter two number twenty two twenty two, result is twenty four. Second time if I run this, ठीक है, मैंने दिया twelve two, I will get addition is fourteen. तो this is a simple concept how to clear the terminal screen in V S Code. क्योंकि जब हम टर्बो सी प्लस प्लस में यूज करते हैं तो वहां तो हमारे पास C L R S C R function होता है, but here in V S Code we don't have C L R S C R function. इसकी जो लाइब्रेरी है that library don't have a C L R S C R function. तो यहां जो फंक्शन है हमारे पास वो है सिस्टम सी एल एस। ठीक है, तो हम या तो सिस्टम सी एल एस को डायरेक्ट यूज कर सकते हैं, ठीक है, या फिर आप एक प्री प्रोसेसर डिक्लेयर कर दें सिस्टम सी एल एस को C L R S C R के साथ, यदि आपकी प्रैक्टिस सी से है और आप C L R S C R को यूज करते आ रहे हैं टर्बो सी में।
ठीक है। तो I hope छोटा सा लेकिन इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ रहा है, और यदि समझ में आ रहे हैं तो प्लीज वीडियो दोस्तों के साथ शेयर करिए और बने रहिए इस कोर्स में, क्योंकि आगे हम बात करने वाले हैं और भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट की। तो प्लीज चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, ठीक है, और बने रहिए कोर्स में। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, bye bye.